तो हम में से काफ़ी लोग यहाँ पर पढ़ाई के साथ में कुछ कुछ SIDEHUSTLE स्टार्ट करना चाहते हैं, बट उन्हें दिक्कत ये आती है कि वो टाइम से मैनेज नहीं कर पाते हैं, टाइम से कोप अप नहीं कर पाते हैं। तो वो चीज़ें कैसे होती है, अगर इस सवाल का अगर आप जवाब ढूंढ रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए। So hey guys, my name is Tushar Badeewal and you watching Tushar Badeewal YouTube channel. तो बिना देरी करते हैं हमारे टॉपिक को स्टार्ट। तो सबसे पहले बात करते हैं कि मैं क्या-क्या चीज़ें करता हूँ। मैं बेसिकली इस वीडियो में वही बताऊँगा जो खुद खुद मैं करता हूँ, ठीक है। तो बेसिकली मैं अभी चार चीज़ें कर रहा हूँ। पहली चीज़ तो youtube, जैसा कि आपको पता है। सेकंड चीज़, मैं सेकंड ईयर BCA का स्टूडेंट हूँ, तो उससे रिलेटेड जो पढ़ाई होती है हमारी, ठीक है, वो हो गया। तीसरी चीज़ हो गई freelancing, अभी मैंने कुछ नया स्टार्ट किया है वो मैं करता हूँ। एंड चौथी चीज़ मैं अभी ये कर रहा हूँ, मैं एक Startup के साथ अभी काम कर रहा हूँ, तो बेसिकली वहाँ से भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है। तो ये चार चीज़ें एट प्रेजेंट मैं करंटली मैं कर रहा हूँ। अब मैं कैसे इन चीज़ों को मैनेज करता हूँ तो वो मैं इस वीडियो में बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, जब भी मेरा ऐसा कोई फिक्स्ड शेड्यूल नहीं होता कि आज मुझे ये करना है, कल मुझे ये करना है, because पता ही नहीं होता कि कब क्या काम आ जाए, कब क्या करना चाहिए, तो ऐसा कुछ पता नहीं है, ठीक है। तो ऐसा कोई टाइम टेबल नहीं है कि तीस दिन का टाइम टेबल मान दिया और ये चीज़ हम कर रहे हैं। अब मैं कोई क्लास टेंथ का बच्चा तो हूँ नहीं, या कोई ट्वेल्थ का बोर्ड्स के एग्ज़ाम, ऐसा नहीं कि सिर्फ मेरे को पढ़ाई पढ़ाई करनी है, ठीक है। तो उस केस में टाइम टेबल अच्छी चीज़ होती है, बट अब ऐसी चीज़ है कि मैं किस तरीके से करता हूँ, मैं डेली बेसिस पर अपना रूटीन बनाता हूँ कि जिस भी वक्त अपना दिन स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, उसी वक्त एक कॉपी पेन पे एक टू डू लिस्ट बना लिया। अब टू डू लिस्ट क्या होती है? टू डू लिस्ट बेसिकली ये होती है कि उस दिन में मुझे जितने भी काम करने होते हैं मैं उनको लिख लेता हूँ, ठीक है। उसमें से फिर उन उन पर ज़्यादा टिक मारता हूँ कि जो काम मुझे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको सबसे पहले करना है। तो प्रायोरिटीज़ मैं यहाँ पर सेट कर देता हूँ कि कौन सा काम मुझे सबसे पहले करना है। अब वो उस दिन उस दिन के आ, काम पे डिपेंड करता है कि कौन सा काम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब जैसे कि मैं Startup के साथ काम कर रहा हूँ, ठीक है, तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो उसको करना ही पड़ता है, ठीक है। उसके बाद में जैसे मेरा youtube चैनल है, अब youtube चैनल में मैं लगभग एक दिन छोड़ के एक दिन वीडियोज़ डालता हूँ ज़्यादातर, तो रोज़ मैं काम नहीं करता हूँ, एक दिन काम करता हूँ youtube चैनल पर, तो ऐसे चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो फिर उस दिन देखना होता है कि यार youtube पे काम करना है क्या। फिर ऐसे कभी-कभी होता है कि अब जैसे मैंने बताया कि मैं BCA की study भी कर रहा हूँ, तो बेसिकली मैं अभी जावा को अच्छे से सीख रहा हूँ, बेसिक कॉन्सेप्ट मेरे क्लियर हैं, बस उसको मैं मास्टर करना चाह रहा हूँ। तो दिन के एक दो घंटे मैं उस उधर मेरे जाते हैं, पाँच से छः घंटे मेरे Startup में जाते हैं। उसके अलावा एक दिन छोड़ के एक दिन ऐसा दिन आता है जब मेरे को youtube पे भी छः छः घंटे छः घंटे करीब देने पड़ते हैं, जैसे कि मैं वीडियोज़ बनाता हूँ। उसके अलावा एक और नई चौथी चीज़ मैंने स्टार्ट कर दी, वो है freelancing, ठीक है। तो अब freelancing का भी दो तीन घंटे, तीन चार घंटे मेरे को एक्स्ट्रा देने पड़ते हैं दिन के। तो लगभग अभी मैं अप्रॉक्स तुम्हें बताऊं तो बारह से चौदह घंटे मैं एक दिन में इन्वेस्ट कर रहा हूँ इन चीज़ों में, इतना टाइम मुझे लग जाता है। मैं एग्जैक्टली तुम्हें बताऊँ तो एक दिन के लगभग बारह से चौदह घंटे का काम होता है और इतना काम अभी मैं कर रहा हूँ और इतना टाइम लग जाता है। और ऐसे मैनेज थोड़ी सी दिक्कतें ज़रूर आती हैं मैनेज करने में चीज़ों को, क्योंकि अभी जस्ट उन्नीस साल के हैं, इतना काम मतलब थोड़ा सा बर्डन ज़रूर आता है, बट वो होता है ना यार, जब तुम्हें काम करने में मज़ा आ रहा है और सीखने की चाह है तो वो घंटे कैसे निकल जाते हैं तुम्हें पता ही नहीं चलेगा। थोड़ी सी दिक्कतें ज़रूर आती है, मेरे साथ खुद आती है, तो मैं ऐसे झूठ नहीं बोलूँगा कि भाई हाँ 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 ठीक है ठीक है, दिक्कतें बिल्कुल आती है। कुछ कुछ दिन ऐसे भी होते हैं जिस दिन भाई आ, मतलब अपन ने आठ घंटे ही काम किया, छः घंटे ही काम किया, ऐसे दिन भी होते हैं। I am being honest with you, क्योंकि बॉडी भी ऐसा होता है कि यार अब तीस दिन तक थोड़ी हम लगातार काम कर सकते हैं, ठीक है, तो ऐसे भी होता है। प्लस एक दिन में मैं दो से तीन घंटे अपना ऐसा भी रखता हूँ जिसमें मैं कुछ कॉमेडी चीज़ देखता हूँ, बिकॉज आसपास अभी पेंडेमिक की वजह से बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है, तो मैं नेगेटिव न्यूज़ से थोड़ा सा दूर रहता हूँ और दो तीन घंटे अपना ऐसा टाइम निकालता हूँ जहाँ पर मैं कुछ कॉमेडी शोज़ देख रहा होता हूँ और ऐसे कुछ जिससे मतलब थोड़ा सा मन हल्का हो जाए, ऐसी कोई चीज़ यहाँ पर देख रहा होता हूँ। सोशल मीडिया का टाइम मैंने बिल्कुल लिमिट कर रखा है अपना, अब मैं ज़्यादा वहाँ टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ। बेसिकली मैं चलाता भी हूँ तो इट जस्ट लाइक कि मैं बिजनेस पर्पसेस के लिए, जैसे freelancing के क्लाइंट्स ढूंढ लिए, ऐसी चीज़ हो गई। तो पहले मैं freelancing नहीं कर रहा था, freelancing अभी जस्ट मैंने स्टार्ट किया, प्लस वीडियो जो Startup के साथ मैं काम करने हुआ है वो भी मैंने अभी जस्ट स्टार्ट किया। तो अभी थोड़ी सी दिक्कतें आती हैं मैनेज करने में, बट अभी लगभग क्योंकि टाइम हो चुका है तो अब मैं थोड़ा बहुत यहाँ पर मैनेज कर पा रहा हूँ। सो, अब एक क्वेश्चन तुम्हारे दिमाग में ये ज़रूर आ रहा होगा कि BCA की पढ़ाई का क्या हुआ, ठीक है, तुम तो सिर्फ जावा पढ़ रहे हो, ठीक है। तो बेसिकली यार BCA की पढ़ाई को अभी मैंने साइड में रख रखी है बिल्कुल, क्योंकि उसमें से काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो लाइक अभी इंपॉर्टेंट नहीं है। मैंने वही चीज़ बोली कि जो चीज़ अभी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मैं वो कर रहा हूँ, जैसे कि Startup के साथ काम, YouTube चैनल और ये सब चीज़ें। अब मैं ये नहीं बोल रहा BCA की पढ़ाई इंपॉर्टेंट नहीं है मेरे लिए, मेरे लिए यार प्लेसमेंट की तैयारी BCA के पढ़ाई से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैं भी अभी यहाँ पर प्लेसमेंट पे ज़्यादा फोकस डाल रहा हूँ कि जैसे मैं जावा सीख रहा हूँ, जावा के बाद में मैं वेब डेवलपमेंट पे ध्यान दूंगा, ठीक है, तीन महीने उसमें लग जाएंगे, तीन से चार महीने उसमें लग जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे ऐसे मैं प्लेसमेंट पे ज़्यादा फोकस्ड हूँ रेदर देन कि वो जो हमारा BCA का कोर्स करिकुलम है उससे मैं थोड़ा सा दूर रहता हूँ। ज़्यादा मेरा जो फोकस है वो प्लेसमेंट की तरफ है एंड उसमें लगभग मेरे को छः महीने लगेंगे। और अभी मैं क्योंकि टाइम भी बहुत कम दे पा रहा हूँ, एक घंटा या दो घंटा दिन का मैं पढ़ाई में देता हूँ, जैसे कि उसमें मैं अभी जावा सीख रहा हूँ, ठीक है। सो बेसिकली यार मेरा ये है कि college में आए हैं तो मतलब ये नहीं है कि बस पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, ठीक है, एक्सप्लोर करना अच्छे से, पता करना है कौन सी काम, कौन सा काम करने में यहाँ पे हमें मज़ा आ रहा है, ठीक है। अपना एक तरह से वो बोलते हैं हम जो पैशन फाइंड आउट करना है, उस चीज़ से क्या होगा बाद में जाके रिग्रेट नहीं होगा। कुछ ऐसा काम मुझे करने को ना मिल जाए कि जहाँ मैं वो दुखी हूँ भाई, मतलब सिर्फ पैसे के लिए मैं काम कर रहा हूँ, तो वो चीज़ उस सिचुएशन में मैं नहीं जाना चाहता। इस वजह से मैं बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर कर रहा हूँ, नई नई चीज़ों को ट्राई कर रहा हूँ। और बेसिकली यार मेरा ये काम होता है, कुछ लोग होते हैं कि बोलते हैं सिर्फ आप एक ही जगह अपना फोकस रखो। Uh, मेरा पर्सनली ये चीज़ होती है कि मैं तीन चार चीज़ों को एक साथ उछाल, जैसे कि एक बॉल है, ठीक है, उसको मैं तीन चार बॉलों को एक साथ उछालता हूँ, ठीक है, उसमें से एक दो गिर भी जाती है तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। कुछ लोग क्या होते हैं अगर उसमें से एक दो गिर जाती है तो वो बहुत ऐसा हो जाता है और क्या हुआ हमारे साथ तो भाई गिर गया, मतलब है ना, जैसे कि कोई Startup में मैं लॉस हो गया, जैसे Startup में कोई फेल हो गए, ठीक है, तो मतलब ऐसा सोचते हैं कि ओ ले क्या हुआ, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, तीन चार चीज़ें, जैसे कि अभी मैं बता सकता हूँ मैंने चार चीज़ें कर रहा हूँ, लाइक जैसे Startup के साथ काम कर रहा हूँ, लर्निंग भी कर रहा हूँ अपनी, जैसे जावा सीख रहा हूँ, ठीक है।
Freelancing में भी हाथ पैर मारना स्टार्ट कर दिया। और हमारी चौथी चीज़ जो कि है youtube, ये भी मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। इसमें भी अच्छा खासा टाइम लगता है, एक वीडियो बनाने में छः से सात घंटे लगते हैं, ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है कि तीन चार चीज़ों में से एक दो चीज़ें तो काम करी जाएगी, अगर एक दो गिर भी जाती है तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। अगर मैं एक दो में फेल हो जाता हूँ तो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता इतना। आ, ये थोड़ी सी मेरी एक इस तरीके से यार मैं सोचता हूँ। सो होप सो यार तुम्हें जवाब मिल जाएगा। मैं ये नहीं बोलता कि तुम भी ऐसा ही करना चाहिए, तुम पढ़ाई वढ़ाई सब छोड़ दो, इट्स अ पर्सनल चॉइस, ठीक है। ये एक पर्सनल चॉइस होती है, पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है कि वो किस तरह का इंसान है, ठीक है। अब मेरे को, मैं एक चीज़ नहीं कर सकता, मैं बोर हो जाता हूँ अगर मैं सिर्फ एक ही चीज़ करूँगा तो। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनको सिर्फ एक ही चीज़ करनी होती है, जैसे कि कुछ होते हैं जिनको सिर्फ जॉब करना होता है, कुछ लोग होते हैं जिनको सिर्फ बिजनेस ही करना होता है, कुछ लोग होते हैं मेरे जैसे कि भाई हमको बस काम में, काम करने में मज़ा आ रहा है और हम तीन चार चीज़ें भी एक साथ कर रहे होते हैं, ठीक है। तो मतलब जॉब भी करो, बिजनेस भी करो, मतलब काम में मेरा जो बिलीव है यार वो ऐसा है कि जॉब हो चाहे बिजनेस हो, काम में मज़ा आना चाहिए, ठीक है। और अगर दोनों हो सकती है एक साथ तो दोनों को साथ में करा जाए, ठीक है। तो इस तरीके की मेरी सोच है। बट लॉन्ग टर्म की अगर मैं बात करूँ तो लॉन्ग टर्म में बिज़नेस ज़्यादा सही रहता है, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। और उससे भी ज़्यादा अच्छा होता है इन्वेस्टर बन जाना, ठीक है। तो चालीस के बाद इन्वेस्टर बन जाओ भाई, ऐसी चीज़ें हो सकती हैं अगर प्लान करो तो, ठीक है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि भाई मैं चालीस के बाद इन्वेस्टर बन जाऊँगा, नहीं, ऐसा नहीं कह रहा मैं, पर एक चीज़ होती है, ठीक है, मतलब कि लॉन्ग टर्म की अगर मैं बात करूँ तो उस तरीके से दिमाग में बिजनेस है, ठीक है। बट अगर मैं शॉर्ट टर्म की बात करूँ तो अभी मोर फोकस है मेरा लर्निंग पे, ठीक है। मैं पैसा पैसा अभी नहीं रो रहा हूँ इतना कि भाई मेरे को पैसा चाहिए, मैं सीखने पे अभी ध्यान दे रहा हूँ। पैसा तो बाय प्रोडक्ट है, वो कहीं ना कहीं से आ ही जाएगा। और इतना तो मुझे खुद पे बिलीव है कि मैं इतना गए गुजरा तो नहीं हूँ कि मैं आ, मतलब कुछ नहीं कर पाऊँगा, तो कुछ ना कुछ तो मैं कर ही लूँगा, ठीक है। बट वही है कि कुछ मतलब कुछ अच्छा करना जिससे मेरे को अच्छा लगे, ठीक है। तो उसके लिए मुझे काफ़ी सारी चीज़ें करनी पड़ेगी, ट्राई करना पड़ेगा और मज़े मज़े में चीज़ों को करना पड़ेगा। तो फिलहाल इस वीडियो को समाप्त करते हैं यहाँ पे। होप सो मैंने काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर कवर कर दी होंगी, और अगर आप में से कुछ लोग दिक्कत हो रही होगी जिसको कि हम टाइम को कैसे मैनेज करें, तो उनको एक आइडिया आ गया होगा कि किस तरीके से आप मैनेज कर सकते हो टाइम को, ठीक है। तो तब तक के लिए चलते हैं। This is Tushar Badeewal signing off.